दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्रों के बारे में, जिसे इंग्लिश में Scheduled and Tribal Areas भी कहा जाता है। अब ये जो टॉपिक है वो विद्यार्थियों के लिए थोड़ा कठिन हो जाता है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि इसको याद रखना बहुत ही आसान है। मैं वादा करता हूं कि वीडियो के एंड तक आपको सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। नोट्स आपको बनाते हुए चलना है, ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों पहले तो ये समझ लीजिए कि हमारा भारत देश तीन तरीके के क्षेत्रों से मिलकर बना है। पहला है राज्य। राज्यों के बारे में आप लोग जानते हो, उसके अंदर राज्य सरकार होती है, विधानमंडल होता है, विधानसभा होती है, ये सारी चीज़ें होती हैं। दूसरा होता है केंद्रीय शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी, जहां पे सीधा जो शासन है वो केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। इसके बारे में मैं आपको एक अलग वीडियो में बता चुका हूं, तो इसको आप एक स्पेशल एरिया कह सकते हो। इसके अलावा तीसरे तरीके का क्षेत्र होता है, उसे हम कहते हैं जनजातीय क्षेत्र या फिर अनुसूचित क्षेत्र। इसमें होता यह है कि जनजाति रहती है। अब इसको जरा ध्यान से समझना, मैं जाति नहीं कह रहा हूं, मैं जनजाति कह रहा हूं। मतलब ऐसे जन जो एक विशेष जाति से आते हैं या वो वहां पहले से रह रहे हैं, उन्हें जनजाति कहते हैं, यानी कि आदिवासी या फिर आदिम निवासी। तो आदिवासियों को इंग्लिश में ट्राइब कहा जाता है। अब सरकार ने यह देखा कि जिस एरिया में ज़्यादातर आदिवासी रहते हैं, ज़्यादातर ट्राइब्स रहती हैं, तो उस जगह को पर्टिकुलर एरिया बना दिया जाए, मतलब उस जगह को एक क्षेत्र घोषित कर दिया जाए जिसे हम अनुसूचित या जनजातीय क्षेत्र कह सकते हैं। अब यहां आता है हल्का सा कैच, इसको ध्यान से पकड़ लेना। देखो, अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र अलग-अलग होते हैं। अनुसूचित क्षेत्र में भी आदिवासी रहते हैं और जनजातीय क्षेत्र में भी आदिवासी रहते हैं। अब आप कहते हैं कि इन दोनों में आदिवासी रहते हैं तो ये दोनों अलग-अलग कैसे हुए, इन सबको अनुसूचित क्षेत्र कह दो या जनजातीय क्षेत्र कह दो। तो देखो ऐसा नहीं है। यहाँ पे बात यह है कि इस जगह पे जितने भी आपको राज्य नजर आ रहे हैं भारत के अंदर, यहाँ पे जितनी भी जनजाति मतलब जितने भी ट्राइब्स रहते हैं, जितने भी आदिवासी रहते हैं, उन सबके क्षेत्रों को अनुसूचित क्षेत्र कहा जाता है। और नॉर्थ ईस्ट में चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। यहाँ पे रहने वाली जो ट्राइब्स हैं, यहाँ पे रहने वाले जो आदिवासी हैं, उनकी जगह को हम कहते हैं जनजातीय क्षेत्र। तो ये आपस में अलग-अलग क्यों है? तो देखो, यहाँ जितने भी आदिवासी रहते हैं, यहाँ जितनी भी ट्राइब्स रहती हैं, वो अपने साथ रहने वाले लोगों से घुली मिली हुई होती है। जैसे कि एक तो आदिवासी समाज है और एक मुख्य धारा का समाज है, तो आपस में ये लोग फिर भी मिलके रहते हैं और ये लोग कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं कल्चर को, ठीक है। लेकिन ये जो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम वाले आदिवासी हैं, ये बिल्कुल ही कटे हुए हैं, मतलब ये सारे के सारे अपने कस्टम्स में, अपने रीति रिवाज में कुछ ज़्यादा ही कट्टर हैं। तो ऐसे में इनको मुख्य धारा में लाना बहुत आसान नहीं है। तो सरकार ने इन्हें अलग से जनजातीय क्षेत्र बनाया हुआ है। तो अब आपको समझ में आया कि अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्र में फर्क क्या है। अच्छा, इसके अंदर एक सिमिलरिटी भी है, सब जगह आदिवासी रहते हैं, यहाँ पे भी आदिवासी हैं, मतलब ट्राइब्स रहती है, यहाँ पे भी आदिवासी रहते हैं, तो ये तो है तो ट्राइब, ठीक है। आगे स्केड्यूल लगा दो, शॉर्ट फॉर्म बनाओगे तो ST बनेगा, मतलब अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग ST कम्युनिटी के होते हैं। यहाँ पे मैं एससी की बात नहीं कर रहा हूँ। एससी क्या होता है? Scheduled कास्ट होती है। वहाँ पे क्या है, जाति की बात होती है, यहाँ पे जनजाति की बात होती है, आदिवासियों की बात होती है। तो आपको एक चीज याद रखनी है कि अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्र ST से संबंधित है, एससी से नहीं। तो अब सवाल उठता है कि संविधान में इन्हें कहाँ और कैसे जगह दी गई है। तो देखो, संविधान के भाग 10 में अनुच्छेद 244 है, उसके दो भाग हैं। मतलब अनुच्छेद 244 का पहला जो भाग है वो इन सब एसटीज के बारे में बात करता है जो इन राज्यों के अंदर रहते हैं, मतलब इस पूरे के अंदर, मतलब जितने भी 9-10 राज्य आपको नजर आ रहे हैं, तो इनके बारे में यहाँ लिखा हुआ है 244 वन में। और 244 के दूसरे भाग में इन चार राज्यों असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों यानी कि ट्राइब्स के बारे में बात की गई है। अब हम देखते हैं कि 244 आर्टिकल में अनुच्छेद में लिखा क्या गया है। देखिए, 244 के पहले भाग में लिखा है कि असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़कर जितने भी अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियां हैं पूरे देश में, उन सबका प्रशासन और नियंत्रण संविधान की पांचवी अनुसूची में वर्णित है। मतलब ये कह रहा है कि इसमें ये लिखा है कि इन चार राज्यों के जो भी अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति हैं उनको छोड़कर देश में जितने भी अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति हैं, मतलब ये सारे, इन सब में कैसे प्रशासन होगा, कैसे इनका नियंत्रण होगा, वो संविधान की पांचवी अनुसूची में लिखा गया है। ठीक है, इसके बाद 244 टू में, मतलब इसका जो दूसरा भाग है उसमें क्या लिखा है कि असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन और नियंत्रण छठी अनुसूची में लिखा हुआ है। साधारण भाषा में कहूं तो इस तरफ के जितने भी आपके अनुसूचित क्षेत्र हैं इनमें प्रशासन कैसे होगा, नियंत्रण कैसे होगा, उसके बारे में पांचवी अनुसूची में लिखा हुआ है। और ये जो बचे हुए चार राज्य हैं इनमें कैसे प्रशासन होगा, इनमें कैसे नियंत्रण होगा, उसके बारे में छठी अनुसूची में लिखा हुआ है। तो अब हमें एक एक करके पांचवी और छठी अनुसूची पढ़नी है और जिससे हमें पता चल सके कि इनकी प्रशासन व्यवस्था क्या होती है। तो शुरुआत करते हैं पांचवी अनुसूची के साथ। पांचवी अनुसूची में सबसे पहले आता है कि अनुसूचित क्षेत्र की घोषणा कौन करेगा। देखो, अभी हम अनुसूचित क्षेत्रों का मतलब इस वाले एरिया में जितने भी अनुसूचित क्षेत्र हैं उनके बारे में पढ़ रहे हैं। तो इसमें आता है सबसे पहले अनुसूचित क्षेत्र की घोषणा कौन करेगा। तो इसका जवाब है राष्ट्रपति को किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है। मतलब मान लो कि राष्ट्रपति को देखा कि एक राज्य है, मान लो राजस्थान है, उस राजस्थान के एक एरिया के अंदर बहुत सारे आदिवासी रहते हैं और वहाँ पे प्रशासन ठीक से हो नहीं पाता है, तो ऐसे में राष्ट्रपति उस जगह को एक पूरा अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है। इसमें ज़रूरी बात यह है कि राष्ट्रपति को उस राज्य के राज्यपाल का परामर्श लेना पड़ेगा। जैसे कि राजस्थान की बात मैंने की तो राजस्थान के जो राज्यपाल होंगे उस वक्त उनका परामर्श लेके ये काम करना पड़ेगा। उनके परामर्श से वो उस अनुसूचित क्षेत्र का क्षेत्रफल बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, उसकी सीमाओं को बदल सकते हैं और उनके नामों को भी बदल सकते हैं। ठीक है, तो अनुसूचित क्षेत्र कौन बनाता है? राष्ट्रपति बनाता है। अगर किसी राज्य में बनाना है तो राज्य के राज्यपाल का परामर्श लेके बनाता है।
दूसरा पॉइंट ये है कि केंद्र व राज्य की कार्यकारी शक्ति। अब आपको पता है कि केंद्र में एक केंद्र सरकार बैठती है और उसके अधीन राज्य में राज्य सरकार बैठती है। इन सब की अपनी अपनी शक्तियां होती है, विभाजित होती हैं। तो सवाल ये उठता है कि इन अनुसूचित क्षेत्रों में क्या राज्य और केंद्र सरकार की कार्यकारी शक्तियां काम करती है? तो देखो, इसका जवाब है हाँ। राज्य की कार्यकारी शक्ति उसके राज्य के अंदर अनुसूचित क्षेत्रों में भी लागू होती है। देखिए, अगर आप अनुसूचित क्षेत्र बना रहे हैं, मतलब राष्ट्रपति ने बनाया है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि उसके अंदर कोई शक्ति काम नहीं करेगी सरकार की, करेगी, अपने लेवल पे करेगी। अगर मान लो कि कार्यकारी शक्तियां यहाँ काम ना करें तो यहाँ पे बगावत भी हो सकती है। मतलब यहाँ के जो ट्राइब्स हैं वो इकट्ठा हो जाएंगे और कहेंगे कि नहीं, हम तो अलग देश बनाएंगे। तो ऐसे में क्या है कि राज्य की कार्यकारी शक्तियाँ वहाँ पे लागू होती हैं। ऐसे क्षेत्रों के लिए राज्यपाल की विशेष जिम्मेदारी होती है, मतलब मुख्यमंत्री से ज़्यादा जिम्मेदारी राज्यपाल के पास होती है ऐसे क्षेत्रों के लिए। राज्यपाल ऐसे क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में राष्ट्रपति को वार्षिक रिपोर्ट सौंपता है। मतलब ये है कि वो हर साल राष्ट्रपति को बताता है कि इस एरिया में ये जो हमने अनुसूचित क्षेत्र बनाया है इसमें क्या विकास हुआ है, कैसे विकास हुआ है। और मान लो कि राष्ट्रपति खुद ही मांग ले, कभी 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 क्या होता है कि राज्यपाल रिपोर्ट नहीं सौंपता है, लेकिन राष्ट्रपति खुद ही जानना चाहता है कि इस एरिया में अब क्या हो रहा है। अच्छा, इसमें ज़रूरी पॉइंट ये है कि ऐसे क्षेत्र में जो प्रशासन होता है उसके बारे में सलाह कौन देता है राज्य सरकार को? केंद्र सरकार देती है। मतलब केंद्र सरकार कहती है कि अब इसके अंदर ये होना चाहिए, तो उन्हें करना पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं केंद्र की जिम्मेदारी अनुसूचित क्षेत्रों के लिए ज़्यादा होती है बजाय के राज्य के। इसके बाद आता है तीसरा पॉइंट, जनजातीय सलाहकार परिषद। ये देखिए बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है। इसमें क्या होता है कि मान लो कोई राज्य है, उसके अंदर कोई अनुसूचित क्षेत्र है, तो वहाँ जनजाति सलाहकार परिषद का गठन किया जा सकता है, जो अनुसूचित जनजातियों के कल्याण व उत्थान के लिए सलाह देती है। अब देखो क्या होता है कि हर चीज़ राज्यपाल को तो नहीं पता होती है ना। अगर मान लो कि वहाँ पे अगर विकास करना है तो वहीं के लोगों को इस परिषद में डालना पड़ेगा और वो सलाह देंगे सरकार को कि ऐसा ऐसा करो जिससे इनका विकास हो सके। ठीक है, तो इस परिषद में कुल 20 सदस्य होते हैं, जिसमें से तीन चौथाई सदस्य राज्य विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों का प्रतिनिधित्व करते हैं। मतलब इस 20 में से 15 लोग ऐसे होंगे जो आपके विधानसभा या फिर विधान परिषद, मतलब कुल मिला के विधानमंडल के अंदर प्रतिनिधि होंगे। इससे क्या होगा कि ये जो जनजातियों के मुद्दे हैं ये विधानसभा या विधानमंडल में रखे जा सकते हैं। ठीक है, अच्छा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है कि ये जो जनजातीय सलाहकार परिषद है ये ऐसे राज्यों में भी बनाई जा सकती है जहाँ पे जनजातियां तो रहती हैं लेकिन अनुसूचित क्षेत्र नहीं है। देखिए क्या होता है कि किसी राज्य में बहुत सी जनजातियां, मतलब बहुत से आदिवासी तो रहते हैं, लेकिन उस क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित नहीं किया है राष्ट्रपति ने आके, तो ऐसे में उन जनजातियों के कल्याण के लिए ये जो सलाहकार परिषद है, जनजातीय सलाहकार परिषद, ये उन राज्यों में भी बनाई जा सकती है। तो ये जो पॉइंट था सलाहकार परिषद, ये बहुत ज़रूरी था, इसको आपको ध्यान में रखना है। इसी में चौथा पॉइंट जो है वो है अनुसूचित क्षेत्रों में लागू विधि या कानून। अब ये भी ज़रूरी है कि इन क्षेत्रों में कानून के साथ क्या होता है, कानून कैसे लागू होता है। तो देखो, राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह संसद या राज्य विधानमंडल के किसी विशेष अधिनियम को अनुसूचित क्षेत्रों में लागू न करे या कुछ परिवर्तन व अपवाद स्वरूप उसे लागू करे। देखो क्या है कि बहुत से ऐसे अनुसूचित क्षेत्र हैं जहां पे डायरेक्टली कुछ कानून है वो लागू नहीं किए जा सकते। जैसे अभी आपको हाल ही का एग्जाम्पल दूँ, यूसीसी, आपको पता है यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात चल रही है, सभी के लिए एक कानून होने चाहिए। लेकिन आपको पता है कि कई ऐसे आदिवासी हैं जो आपके मुख्य धारा में तो है नहीं, तो वो आपके कानूनों को मानेंगे तो बिल्कुल नहीं। तो ऐसी स्थिति में Tribal Areas को यूसीसी से थोड़ा सा अलग रखा जाए या फिर उनके लिए कुछ स्पेशल एक्ट्स बनाए जाएं, तभी उन्हें वहाँ लागू किया जा सकता है। तो राज्यपाल भी यही करता है, जैसे कोई नया कानून आता है तो उन क्षेत्रों में डायरेक्टली कानून लागू न करके वहाँ के क्षेत्र के हिसाब से कानून में कुछ बदलाव करके वो वहाँ कानून लागू करता है। और इसी में दूसरी चीज़ ये है कि इन अनुसूचित क्षेत्रों में शांति और सरकार को बनाए रखने के लिए राज्यपाल क्या करता है कि ये जो जनजातीय सलाहकार परिषद है इससे विचार विमर्श करता है और उसके बाद ही कानून लागू करता है। ठीक है, तो कानून के लिए आपको याद रखना है कि इनके लिए कानून में थोड़े से बदलाव जरूर किए जाते हैं क्योंकि ये मुख्य धारा से अलग है। तो ये जो चार पॉइंट्स हैं ये आपको पांचवी अनुसूची के अंतर्गत मिलते हैं और भी इनके अंदर सब पॉइंट्स और हैं जिनकी मदद से प्रशासन चलाया जाता है। अच्छा, इसमें एक ज़रूरी पॉइंट और है अनुसूचित क्षेत्रों के अंदर कि संविधान ये अपेक्षा करता है कि राष्ट्रपति राज्य में अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए अनुसूचित क्षेत्रों के प्रबंधन हेतु एक आयोग गठित करे। मतलब हर किसी के लिए आयोग होता है तो इनके लिए भी आयोग होना चाहिए, लेकिन इसमें शर्त ये थी कि इस तरीके के आयोग का गठन कब होगा, संविधान के 10 साल के बाद, मतलब संविधान लागू होने के 10 साल के बाद। आपको पता है 1950 में संविधान आया था, तो 1960 में पहली बार यूएन घेबर, ये नाम आपको याद रखना है, यूएन घेबर की अध्यक्षता में पहला जनजाति आयोग बनाया गया था और इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1961 में पेश की थी राष्ट्रपति जी के सामने। ठीक है, और करीब चार दशक के बाद, मतलब 40 साल के बाद 2002 में दिलीप सिंह भूरिया की अध्यक्षता में एक और आयोग बनाया गया जो कि इन्हीं के लिए था। तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं वो आपको पांचवी अनुसूची में मिलते हैं, आयोग और ये जो चार पॉइंट्स मैंने आपको ऊपर बताए थे, तो इससे इन अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन चलता है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं जनजातीय क्षेत्रों में प्रशासन, यानी कि इन चार जो राज्य हैं इनमें जो जनजातियां रहती हैं, इनके जो क्षेत्र हैं, उनका प्रशासन कैसे होता है। देखो, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जितने भी आदिवासी कह लो या फिर जनजाति कह लो, ये बाकी के आदिवासियों से अलग प्रशासन मांगते हैं। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि इनकी जो जनजातियां हैं वो अपने आसपास रहने वाले लोगों के साथ घुल मिल नहीं पाई है। मतलब ये अपनी संस्कृति और रीति रिवाजों में और सभ्यता में इस तरह बंधे हुए हैं कि ये मुख्य धारा में बिल्कुल ही नहीं आ पाए हैं। तो ऐसी स्थिति में इन्हें कुछ अलग राइट्स भी दिए गए हैं। तो वो अधिकार क्या हैं, वो आपको मिलते हैं छठवीं अनुसूची के अंदर। वो क्या है मैं आपको बताता हूं कि असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातीय क्षेत्रों में स्वशासी जिलों का गठन किया गया है, लेकिन ये संबंधित राज्य के कार्यकारी प्राधिकार से बाहर नहीं है। कहने का मतलब है कि यहाँ पे स्वशासन की जो व्यवस्था है वो क्रिएट की गई है। ये जनजातियाँ आपस में ही शासन करती हैं, इनके ऊपर कोई शासन नहीं करता है। हालांकि जो राज्य है, जैसे कि असम की सरकार है, इनके ऊपर इनका अधिकार तो है लेकिन उतना नहीं है। मतलब ये समझ लो कि कानूनी रूप से अधिकार है लेकिन वैसे शासन नहीं कर सकते ये इनके ऊपर। मतलब कंट्रोल में भी रखना है और स्वतंत्र भी रखना है। दूसरा ये कि राज्यपाल को ये अधिकार है, मतलब जो भी मान लो असम है, असम में जनजाति रह रही है, तो असम के राज्यपाल को ये अधिकार है कि वो इन स्वशासी जिलों में क्षेत्रफल को बढ़ा भी सकता है, घटा भी सकता है, सीमाओं को बढ़ा भी सकता है, घटा भी सकता है। इसमें अगला ये है कि मान लो कि इन चार राज्यों के अंदर कोई क्षेत्र है, वो कोई स्वशासी क्षेत्र है, अगर उसमें भी अलग-अलग तरीके के आदिवासी, अलग-अलग तरीके के ट्राइब्स रह रहे हैं, तो राज्यपाल क्या करेगा कि उन्हें अलग-अलग हिस्सों में विभाजित कर देगा, मतलब एक जिले को भी कई हिस्सों में तोड़ देगा वो। इसमें अगला पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, वो ये कहता है कि अगर कोई स्वशासी जिला बना है तो उसमें एक जिला परिषद बनेगी, उस जिला परिषद में तीस सदस्य होंगे, जिसमें से चार सदस्य तो राज्यपाल चुनेगा और बाकी जो छब्बीस होंगे वो वयस्क मताधिकार के जरिए चुनकर आएंगे। और इन्हें कौन चुनेगा? इन जनजातियों के लोग ही चुनेंगे, मतलब ये अपने लोगों को वहां नॉमिनेट करेंगे। ये जो छब्बीस सदस्य चुने जाएंगे, इनका जो कार्यकाल है वो पांच वर्षों का होगा, अगर जिला परिषद बीच में तोड़ ना दी गई हो, मतलब अगर विघटित कर दी गई तो फिर ये छब्बीस सदस्य भी हट जाएंगे, नहीं तो ये पाँच साल तक काम करेंगे। इसके अलावा ये जो चार सदस्य राज्यपाल ने लगाए हैं वो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पर काम करेंगे, मतलब राज्यपाल उन्हें कभी भी हटा सकते हैं। इसमें अगला ये है कि स्वशासी जिलों की जो जिला परिषद होती है इनकी, इनको अपने क्षेत्र में कानून बनाने का अधिकार होता है। मतलब कुछ एक विषय होते हैं जिनके ऊपर ये कानून बना सकते हैं, जैसे कि भूमि है, वन है, नहर है, परिवर्ती खेती है, गांव प्रशासन है, संपत्ति या विरासत है, विवाह हो गया, विवाह विच्छेद जिसको आप तलाक भी कहते हो, सामाजिक रूढ़ियां हैं आदि विषयों पर ये कानून बना सकते हैं। लेकिन इन सभी कानूनों के लिए राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक होती है। ऐसा नहीं हो कि आप कोई अमानवीय कानून बना लो, इसलिए राज्यपाल की स्वीकृति इसमें बहुत ज़रूरी होती है। इसके अलावा ये जिला परिषद अपने स्वशासी क्षेत्र में या फिर जिले में न्यायालयों का गठन करती है। मतलब न्यायालय जो छोटे लेवल पे काम करें, इनकी अपनी अपील सुन सके, इनके मुकदमे सुन सके, उनका कार्य भी जिला परिषद करती है। इसके अलावा जो भी हॉस्पिटल्स हैं, कोई बाज़ार है, कोई समझ लो मछली का कारोबार है, सड़कों को बनाना है, इन सब से रिलेटेड जितने भी काम है वो सब इस जिला परिषद के अधीन ही आते हैं। तो ये समझ लो कि ये जिला परिषद काफ़ी ज़्यादा काम करती है और इसमें जो सहायता है वो प्रादेशिक परिषद भी करती है। मतलब ये जो स्वशासी जिले होते हैं ये अपनी प्रादेशिक परिषद भी बनाते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि ये जितने भी कार्य मैंने आपको बताए हैं ये दोनों परिषदें मिलकर करती हैं। मेनली जिला परिषद है और प्रादेशिक परिषद है, लेकिन इन सब के लिए राज्यपाल की स्वीकृति तो लगती ही है। राज्यपाल इन पे क्या है, कड़ी नज़र बना के रखते हैं ताकि कोई दिक्कत नहीं हो आगे चल के। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से ये ट्राइब्स, ये आदिवासियों के अंदर प्रशासन होता है। देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, एक तरफ ये वाले हैं आदिवासी जो कि अनुसूचित क्षेत्रों में आते हैं, स्केड्यूल एरियाज में आते हैं, और एक तरफ ये चार क्षेत्र हैं, मतलब चार राज्य हैं, इनमें Tribal Areas आते हैं, अलग से ट्राइब्स आती हैं। ठीक है, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको एक एक पॉइंट अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई कन्फ्यूज़न आता है, कोई क्वेरी आती है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.